हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सभी अभी हमने एक टॉपिक की बात की जिसका नाम था मोशन तो मोशन के बारे में हमने उसका बेसिक टरम समझा एक औजेक्ट तीन तरह से मोशन कर रहा था जिसका नाम क्या था? आप कहेंगे सर जिसका नाम था rectilinear and translatory, उसके बाद था circulatory and rotatory और तीसरा आपका क्या था? oscillatory and vibratory. यह तीन तरह के motion एक object में हो सकते हैं. आगे अब हम बात करेंगे किसकी distance and displacement की. यह जो distance हुआ, displacement हुआ, speed हुआ, velocity हुआ, exploration हुआ, यह basic terms हैं जो motion chapter से relate करती है. इसका मतलब यह हुआ कि बिना इनके हमारा motion chapter incomplete है, तो पहले हम basic terms की बात करते हैं और basic terms में पहला ही नाम किसका आएगा? आप बोलेंगे सर डिस्पेंस का नाम आए. distance, तो देखिए, यह आपका कोई point है A, और suppose करते हैं, यहाँ पर कोई point क्या है? B. A और B के बीच में कोई ना कोई length है, कोई ना कोई gap है. यह gap small v हो सकते हैं और large v हो सकते हैं. clear हुई बात? तो अगर मैं आपसे कहूं कि यह way है, ऐसे गूम के, कैसे भी जा सकता है यह रस्ता है? तो यह अगर ऐसे गूम के जा रहा है, जैसे और हमने देलिया यह. इसका मतलब यह हुआ, A और B के बीच में जो path associate है, associate का मतलब है present है. A और B के बीच में जो path हमेशा always क्या हो, associate हो, उसी को ही हम क्या बोलते है, distance बोलते हैं. जहां से समझेगा, यहां से लेकर यहां तक, यह path है, तो मैंने एक रस्ता है, तो मैंने स्क्रम को लिख दिया path length. और मैं जानता हूँ, यह path length है, इसके अलावा, इस diagram में कोई दोसरा नहीं रस्ता, तो यही मेरी क्या हो जाएगी, आप क्या कहेंगे sir, actual length हो जाएगी, और जब actual length हो गई, तो यही है, और एक word हो सकता है, और जिसके लिए हम use कर रहे हैं, total length. ख्लियर होई बात, तो path length बोल दो, actual length बोल दो, या total length बोल दो, या distance बोल दो, यह सारी बाते A के ही हैं, ख्लियर होई बात, अब आप चाहें तो A से B की तरफ जा सकते थे, आप चाहें तो B से A की तरफ भी आ सकते थे, लेकिन इस diagram में ऐसा कुछ है नहीं, क्लियर नहीं है क कौन A से B की तरफ गया, कौन B से A की तरफ आया, इसका मतलब ये length हमेशा associate ही रहेगी, ऐसे ही present रहेगी, और ऐसे ही present रहेगी तो क्या है distance, क्लियर होई बात, तो अगर मैं कह दूँ, क्या total length और actual length और path length between two points is always card उसी को हम क्या बॉल देते हैं, आप बॉलेंगे सर्थ, उसी को हम क्या बॉल देगे, distance दूसरी बात देखिएगा, हमारी जो distance है, वो कभी भी 0 नहीं हो सकती, क्योंकि सर्थ, अगर मैं initial position हूं और कोई final position है, और आपके बीच में थोड़ा सा भी gap है, present है, minimum ही सही, लेकिन है तो सही, वो 0 तो नहीं है, कि बिल्कुल touch होके खड़े हैं, और जब बिल्कुल touch होके खड़े हो जाएंगे, तो इसका मतलब हमारे बीच gap है ही नहीं, तो distance है ही नहीं, तो distance वहीं पर बोलेंगे, जहां पर कम से कम क्या हो, gap तो present हो, और जो चीज कम से कम होगी, उसकी कोई ना कोई value तो होगी, लेकिन 0 वो बिल्कुल भी नहीं होगा, तो मैं यह कह सकता हूँ, कि it may be, क्या होती है वही, आप कहेंगे सर, positive, negative, always, but never be, क्या नहीं हो सकती, आप कहेंगे सर, 0 as well as negative, ना तो यह 0 हो सकती है, ना ही यह negative हो सकती है, हमेशा अगर distance होगी, तो क्या होगी, positive, कभी भी आप ऐसे कहते हैं, या आप नहीं कहते हैं, क्या, कि मैं minus 500 मीटर चला, मैं minus 1000 मीटर चला, या मैं चला ही नहीं, ऐसा नहीं है, अगर आप चलेंगे, तो कोई ना कोई length आप जरूर cover करेंगे, और जो length आप cover करेंगे, वो क्या होगी, distance, आप इसमें कौन A से B की तरफ गया, या कौन B से A की तरफ आया, ऐसा कोई define नहीं है, तो define नहीं है, तो इसका मतलब इसमें direction नहीं है, और जिसमें direction ना हो, उसको हम scalar quantity बहुते हैं, तो it is in, क्या हुजएगी, आप कहेंगे सर, scalar quantity, because it has magnitude only, इसमें केवल क्या है वही, magnitude ये सर, direction नहीं है, एक unit और पता कर लेते हैं इसकी, तो देखिए, आप कहेंगे सर, in SI system, यहाँ पे SI की जो full form है, उसका नाम है standard international, तो SI system में, जर्नली हम इसको किसमें मापते हैं, नीटर में ही मापते हैं, और अगर मैं ये कहूं, क्या in CGS system, तो यहाँ पे जो CGS system है, उसका मतलब है, C से निकला centimeter, G से निकला gram, और S से निकला centimeter, second, तो यहाँ पे क्या हो गया, centimeter, तो ध्यान लटिएगा, centimeter इसकी कैसी unit है, आप कहेंगे सब centimeter तो CGS unit है, जबकि इसकी SI unit क्या है, meter, और एक system ओर होता है, और उसका नाम है, fps, foot, pond, second, तो यहाँ पे नाम से ही पता चल रहा है, क्या foot, और foot भी एक तरह से length को measure करता है, तो length, तो length नाम आया, तो उपर भी हमने क्या लिखा, length, length या length, और length जो होती है, वो किसको show करती है, distance को ही show करती है, clear हुई बात, तो total length या actual length जो होती है, between two points इला always known as distance, यह हमेशा positive ही ही होगी, ना negative या zero होगी, it is a scalar quantity, क्योंकि इसमें सिर्फ quantity है, magnitude है, लेकिन direction नहीं है, अगर direction होती तो vector हो जाता, otherwise कैसा है, scalar, इसके तीन measurement हैं, क्या, एक तो SI, standard international, C से निकलेगा centimeter, G से gram, S से second, foot, pond second, clear होगेगा, तो यह तीनों इसके क्या होगे हैं, measurement unit होगे, clear है इसे, okay, तो length है, और length का symbol क्या होता है, L, जो की इसका dimension होगा, note कर लीजी आप इसको,